हाय एवरीवन, अब हम लोग बात करने वाले हैं useEffect hook के बारे में, जो कि functional component के अंदर life cycle methods के लिए यूज होता है। आप यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हो मेरे से, जैसे कि यार life cycle methods तो काफी सारे होते हैं, सो क्या सबके लिए अलग-अलग हुक्स होते हैं या फिर ये बस इकलौता useEffect hook एक ही होता है? जी हाँ, सारे के सारे life cycle methods के लिए एक ही एक ही हुक होता है, विच इज useEffect. इसके अंदर हम लोग कुछ कंडीशंस एंड पैरामीटर्स वगैरह पास कर देते हैं, तोड़ मरोड़ के इसी को हर एक life cycle method के लिए यूज में ले लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन आप ये पूछ सकते हो कि यार हम लोग life cycle methods पढ़ रहे हैं या फिर useEffect hooks पढ़ रहे हैं। देखो यहाँ पे ना कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, गंगाधरी शक्तिमान है, यानी कि जब भी आपको functional component के अंदर life cycle methods use करने होंगे, आपको क्या यूज करना है, useEffect. और इसको आप क्लास component के अंदर यूज नहीं कर सकते। क्लास component के अंदर आपको एक एक life cycle methods ही लिखने पड़ेंगे। बट जैसा मैंने आपको लास्ट और सेकंड लास्ट video के अंदर बताया था कि क्लास component अब बहुत ज़्यादा यूज नहीं होते हैं, हम लोग functional component ही यूज करते हैं। सो, हम लोग वहां पे ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, हम लोग useEffect के ऊपर ही फोकस करेंगे और ये देखने वाले हैं आने वाले कुछ video के अंदर कि इसको हम लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कैसे यूज कर सकते हैं, कैसे इसको माउंटिंग के लिए यूज कर सकते हैं, कैसे इसको अपडेशन के लिए यूज कर सकते हैं, कैसे इसको अनमाउंटिंग के लिए यूज कर सकते हैं। आने वाले पार्ट्स के अंदर देखेंगे धीरे धीरे, ठीक है। अब पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा useEffect hook होता क्या है। इवन मैं आपको बता चुका हूं सब कुछ, बट अगेन मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा बिकॉज थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है बिगनर्स के लिए। उसके बाद में कैसे इसको यूज करेंगे आ, ये मैं आपको कोड के अंदर लिख के बताऊंगा। उसके बाद में useEffect को हम, हम लोग mounting phase के लिए कैसे यूज करते हैं और useEffect hook को हम लोग componentDidMount के जैसे कैसे यूज कर सकते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत बार इंटरव्यूज में पूछा जाता है। जब ये पॉइंट आएगा ना, कोडिंग करेंगे तब, प्रोग्रामिंग करेंगे अभी इस video के अंदर ही, तो तभी मैं आपको बताऊंगा। और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोग कवर करने वाले हैं। सो, पहले क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट करते हैं, useEffect hook होता क्या है। देखो जब भी आपसे कोई पूछे ना what is useEffect hook, तो आप सिंपली कह सकते हो कि functional component के अंदर हम लोग life cycle methods को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, राइट। सो जब भी हमें functional component के अंदर life cycle methods use करने होते हैं तो हम लोग useEffect hook का यूज करते हैं, ठीक है। ऑल राइट, अब इसको कैसे यूज करते हैं मैं आपको दिखाता हूं। इवन कुछ पार्ट मैं इस video के अंदर बताऊंगा और आने वाले दो तीन पार्ट के अंदर आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। सारा का सारा अगर एक ही video में बताता ना आपको तो आप कंफ्यूज हो जाते और आपके इंटरव्यू क्वेश्चन भी कवर नहीं हो पाते। सो, ये हमारा एमुलेटर है और जहाँ पे हमें आउटपुट दिखेगी और यहाँ पे हम लोग हमारा कोड लिखेंगे। यहाँ पे एक्सप्लोरर को हटा देता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस हमें मिल जाए। इसको यूज करना बहुत सिंपल होता है। वैसे तो हम लोगों ने एक हुक पहले यूज करके रखा हुआ है जो कि हम लोगों ने यूज स्टेट करा था, ठीक है, वो भी एक हुक ही होता है। सो, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, सिंपली यहाँ पे लिखना स्टार्ट करेंगे useEffect, ठीक है। अगर ये ऊपर से इंपोर्ट नहीं हो रखा तो इसको इंपोर्ट कर लेना, ये मैं सब कुछ स्क्रैच से बताता हूँ यार आपको, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज हो। आपको सबसे पहले कैसे इसको इंपोर्ट करना है, useEffect. Even V S code खुद से भी इंपोर्ट कर देता है इसको, बट अगेन मैं खुद से बताना पसंद करता हूँ, ठीक है। useEffect ऐसे यूज करेंगे इसको। जब ये ऐसे फंक्शन के जैसे दिखेगा ना, इसके अंदर आपको एक कॉल बैक फंक्शन पास करना होता है। देखो मैं कैसे कर रहा हूँ अभी, ठीक है। ये एक एरो फंक्शन होता है ना हमारा, तो ये इसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन चला गया। अब मैं जो भी इसके अंदर लिखता हूँ कंसोल डॉट वन, ठीक है, तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया हेलो। अब मैं जैसे ही इसको सेव कर रहा हूँ, ठीक है, सेव करने के बाद में क्या हुआ, जो हमारा ये वाला कंपोनेंट था अगेन माउंट हुआ यूआई के अंदर, तो यहाँ पे इसने प्रिंट कर दिया हेलो, ठीक है। तो ये वाला जो फंक्शन है ना, इसको हम लोग बोलते हैं useEffect hook. और जब भी आपके कंपोनेंट के अंदर कुछ भी अपडेशन होगी या फिर ये माउंट होगा तो ये अपने आप कॉल हो जाएगा। जैसे अभी कॉल हो गया, इवन देखो बिकॉज मैंने इस फंक्शन को कॉल नहीं कर रखा, ये अपने आप कॉल हुआ है, ठीक है। अब देखो मैं एक और यहाँ पे बटन बनाता हूँ, ये बफर बन गया, बटन बना लेता हूँ, चलो ठीक है। इसको मैंने बंद करा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टाइटल अपडेट काउंट कर देता हूँ, ठीक है, अपडेट काउंट कर दिया। अब मैं यहाँ पे एक स्टेट ले लूं सिंपल सी, कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर। मैंने यहाँ पे करा कॉन्स्ट, इसमें लिया मैंने काउंट और यहाँ पे कर दिया मैंने सेट काउंट, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग यूज स्टेट करते हैं, use state by default इसकी वैल्यू मैं जीरो रख दूं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने इसको बाय डिफॉल्ट वैल्यू रख दी जीरो। अब मैं क्या करता हूं, इसके ऑन प्रेस के ऊपर, ऑन प्रेस पे इसको अपडेट करूंगा। यहाँ पे मैं आया और यहाँ पे मैंने लिख दिया सेट काउंट, ठीक है, जो हम लोगों ने यहाँ पे लिखा हुआ है, और इसके अंदर मैंने कर दिया टू, सिंपली मैंने टू कर दिया, ठीक है, एक बढ़ा दिया मैंने। सो, अब देखो पहली बात तो आ, इसके अंदर मैं कुछ चेंज कर रहा हूँ, अभी कुछ भी नहीं है ना इसके अंदर, इस सबको हटा देता हूँ मैं, यहाँ से सब कुछ मैंने हटा दिया। अब देखो मेरी फाइल सेव्ड नहीं है, सेव्ड नहीं है, मैं सेव करूंगा, जैसे सेव करूंगा एक बार के लिए वॉचमैन चलेगा, कंपोनेंट को फिर से माउंट करेगा, उसने माउंट करा, क्या प्रिंट हुआ, हेलो। अब इसको मैंने हटा दिया, अब मैं कुछ नहीं कर रहा, अब मैं कर रहा हूँ यहाँ पे क्लिक अपडेट काउंट के ऊपर। जैसे मैंने अपडेट काउंट के ऊपर क्लिक करा, आप देख सकते हो फिर से हेलो हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये वाला useEffect जब भी आपके कंपोनेंट के अंदर कोई भी प्रोप चेंज होगा, कोई भी स्टेट, आप बोलोगे प्रोप चेंज करके दिखाओ, आने वाले पार्ट में बताऊंगा वो, अदरवाइज जो मैं अभी बताने की कोशिश कर रहा हूं ना वो रह जाएगा, ठीक है, वो हम लोग आने वाले पार्ट में बात करेंगे। सो useEffect hook, जब भी आपके कंपोनेंट में कोई भी, पहली बात तो जब आपका कंपोनेंट माउंट होगा यानी कि लोड होगा, आप कह सकते हो सिंपल भाषा में लोड कह लो एक बार के लिए, वैसे तो हम लोग माउंटिंग बोलते हैं, ठीक है, बट लोड कह लो। जब भी आपका कंपोनेंट लोड होगा तब फर्स्ट टाइम में ये कॉल होगा। उसके बाद में जब भी आपके कंपोनेंट के अंदर कोई भी स्टेट कोई भी प्रोप ये चेंज होंगे तब भी ये वाला कंपोनेंट कॉल होगा, ठीक है। तो आप बोलोगे कि यार ठीक है, ये मतलब जब भी हम लोग कुछ भी क्लिक कर रहे हैं ये चेंज हो रहा है, मतलब कुछ भी प्रेस कर रहे हैं या फिर कुछ भी इवेंट परफॉर्म हो रहा है तो ये चेंज हो रहा है, ये चीज समझ में आ गई। बट मतलब इसका यूज क्या है, हमें समझाओ, हमें समझ नहीं आई चीजें, ठीक है। अब देखो मैं आपको सिंपली समझाता हूं। अब हुआ क्या, मान लो कि आपका जो ये वाला कंपोनेंट है, जैसे आप इसको लोड करते हो ना, इसके लोड होने के ऊपर ही डायनेमिक डेटा आना चाहिए एपीआई से फैच होके, ठीक है। तो वो वाला कोड आप यहां पे लिख सकते हो। कंपोनेंट को लोड करवाने से पहले आपको ये चेक करवाना है कि यूजर लॉगिन है या नहीं है, तो आप यहां पे चेक करवा सकते हो, ठीक है। जो भी आपको कंपोनेंट को लोड होने से पहले आपको चाहिए ना, ताकि आप उसके, उसको रीडायरेक्ट कर पाओ, कुछ भी एक्शन परफॉर्म कर पाओ, तो यहाँ पे आप कर सकते हो, एपीआई वगैरह कॉल कर लो, ठीक है। अब मान लो कि ठीक है, आपको यहाँ पे एक टेबल के अंदर डेटा चाहिए यूजर्स का, ठीक है। जैसे आप कंपोनेंट लोड करोगे तो कहाँ पे एपीआई कॉल करोगे आप, मुझे बताओ, ठीक है। यहाँ पे आप लोग कर नहीं सकते, बटन प्रेस के ऊपर करेंगे तो पहले आपको बटन क्लिक करना पड़ेगा। तो useEffect के अंदर आप लोग उस एपीआई को कॉल कर दोगे, जैसे ही आपका ये वाला कंपोनेंट लोड होगा आपका डेटा भी लोड हो जाएगा, ठीक है, परफेक्ट, सब कुछ बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। बट एक प्रॉब्लम है, तो अब मान लो कि अगर मैं कुछ भी इसके अंदर अपडेट करता हूं, दो तीन चार पांच वगैरह कुछ भी अपडेट करूंगा यहाँ पे, तो वो वाला काम तो फिर दोबारा दोबारा होगा, वो वाला काम तो फिर अगेन अगेन होगा ना, बिकॉज ये तो बार बार कॉल होता जा रहा है। तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं? देखो, इसको फिक्स करने के लिए एक क्वेश्चन मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर बताया था कि क्या हमारे पास लाइफ साइकिल मेथड्स को यूज करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट हुक्स होते हैं, फिर एक ही हुक, एक ही हुक होता है, एक ही हुक होता है हमारे पास useEffect. इसके अंदर हम लोग कुछ कंडीशंस, कुछ पैरामीटर्स पास कर देते हैं, मैंने ऐसा बोला था। तो माउंटिंग का मतलब क्या है? माउंटिंग का मतलब होता है कि इस इस useEffect को मैं बस तभी यूज करना चाहता हूं, तभी कॉल करना चाहता हूं जब मेरा कंपोनेंट लोड हो। बाकी जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करके, प्रेस करके इसको अपडेट करूं, प्रोप्स या फिर स्टेट अपडेट हो, तब ये कॉल नहीं होना चाहिए, मुझे बस तभी चाहिए। ऑलराइट, तो उसके लिए पता है सिंपल तरीका क्या है, सिंपली आप यहां पे लिखो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से लिख दो इसको। अब जब हम लोग यहाँ पे सेकंड कॉमा लगाने के बाद में एक हमने सेकंड पैरामीटर पास कर दिया ना, और ये ब्लैंक एरे, इसको बोलते हैं हम लोग ब्लैंक एरे, एम्प्टी एरे बोल सकते हो। जब भी ये चीज पास कर देते हैं ना इसके साथ में, तो ये इसको समझ में आ जाती है कि यार भैया मुझे तो तभी कॉल होना है जब मेरा कंपोनेंट माउंट होगा, ठीक है। इसके बाद में अगर यहाँ पे कोई स्टेट वगैरह चेंज होती है तो मुझे कॉल बिल्कुल भी नहीं होना है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक बार कॉल हुआ। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे आके अपडेट पे क्लिक करता हूं, अपडेट पे क्लिक करा, अब ये कॉल ही नहीं हुआ।
आप बोलोगे शायद ये स्टेट की वैल्यू अपडेट नहीं हो रही होगी, ठीक है, एक बार ये चेक कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे करा काउंट को प्रिंट करवा दिया, ठीक है। और बार बार इसको अपडेट करने के लिए मैं क्या करूंगा कि जो काउंट की करंट वैल्यू होगी, मान लो काउंट की वैल्यू वन है तो अब प्लस वन हो जाएगा, फिर काउंट की वैल्यू टू है तो इसके ऑन प्रेस के ऊपर एक एक बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो मैं इसको जस्ट रिफ्रेश कर रहा हूं, अगेन ये एक बार कॉल हुआ, माउंटिंग के ऊपर ये कॉल हो गया, लोड के ऊपर कॉल हो गया। उसके बाद में मैं इसको हटाता हूं और यहाँ पे जैसे ही चेंज करता हूं दो तीन चार पांच, अब ये कॉल नहीं हुआ, तो इसको हम लोग बोलते हैं माउंटिंग। तो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिखा था useEffect for mounting phase, phase, ठीक है, तो इसके लिए ये यूज में आ गया, समझ गए। नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपको ये वाला जो useEffect है ये अपडेट के लिए यूज में करना है। अपडेट माने तो कि जब भी आपका कंपोनेंट, आपके कंपोनेंट के अंदर कोई स्टेट या प्रोब अपडेट होगा तभी ये कॉल होना चाहिए, अदरवाइज ये वाला कॉल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो हम लोग कैसे करेंगे, इवन मैं आपको यही बताऊंगा कि आपके पास मान लो पांच स्टेट हैं, छह स्टेट हैं, आप चाहते हो कि ये वाला जो useEffect है बस दो या तीन स्टेट के ऊपर ही अपडेट हो, हर बार अपडेट ना हो, दो या तीन प्रोप्स के ऊपर ही अपडेट हो, बाकी वाले जब हम लोग प्रोप्स अपडेट हो उसके ऊपर अपडेट ना हो, तो वो कैसे कर सकते हैं आपको आने वाले पार्ट के अंदर बताऊंगा, राइट। सो अब एक और क्वेश्चन था, हम लोगों ने लिखा था useEffect as component did mount. देखो componentDidMount यानी कि जब आपका कंपोनेंट माउंट हो चुका है, जो क्लास बेस्ड कंपोनेंट होते हैं ना उसके अंदर life cycle method होता है ये वाला। और अगर आपसे कोई ये बोले ना कि आप एक कंपोनेंट को, एक useEffect को componentDidMount के जैसे कैसे यूज कर सकते हो, तो उसका मतलब यही होता है componentDidMount का कि ये बाकी किसी केस में नहीं चलेगा, जब भी आपका कंपोनेंट बस लोड होगा, माउंट होगा, उसी के केस में चल रहा है, तो हम लोग उसको बोलते हैं componentDidMount. ये क्लास बेस्ड कंपोनेंट में फंक्शन भी होता है। अगर आपको ऐसा बोले तो आपको ये बोलना है कि हम लोग इसके अंदर एक एम्प्टी एरे पास कर देंगे, तब ये बस कंपोनेंट के जब माउंट होने वाले डिड माउंट के केस में चलेगा, बाकी किसी भी केस में नहीं चलने वाला। Alright, so that's all for this part. Next part के अंदर हम लोग इसका अपडेट फेज देखेंगे, और अगर आपको इसमें कुछ कंफ्यूजन है, कुछ दिक्कत है, तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। और that's all for this part. मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दो। Thank you lot.